लगातार खबरों के लिए बेल आइकन दबाईए हमारे साथ जूड़े रहने के लिए न्यूज 29 इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार स्वागत आप सब इकार न्यूज 29 इंडिया में मैं हूँ आपके साथ प्रियाश शर्मा अयुद्या में लॉक्टाउन के दूसरे चरण में प्रिशासन सकत है लगातार लोगों को घरों से बाहर नहीं जाने की हिदायत दी जा रही है अयुद्या में बंदी के बावजूद का उलंगन करने के मामले में कई वाहनों के चालन किये गए हैं वहीं बिना कार्ट बाहर निकलने वालों के वाहन सीज कर दी गए हैं कोरोना वाइरस संक्रमन को लेकर अयोध्य जिला ग्रीन जोन में है, ग्रीन जोन बरकरार रखने के लिए प्रशासन दिन रात अलर्ड है, गुरुवार को बंदी के दुरान भी लगातार उनके उलंगन करने के मामले सामने आए है, शेतर अधिगारी नगर अर्विन चोरसिया का कहना है कि प्रशासन दूसरे चरण में लॉगडाउन के उलंगन पर कठोर कारवाई करने के लिए प्रतिबंध है, उन्होंने बदाया कि एक दिन में उन्होंने अकेले तीस वाहनों के चालन किये हैं, वही दगर मजिस्ट्रेट सत्य प्रकाश का कहना है कि लॉगडाउन लॉगडाउन में जैसे हम लोग पहले सक्टी कर रहे थे, बिलकुल उसी प्रकार से जो है, सक्टी अभी बराबर चल रही है, हमारी पुलिस फोर्स और हमारी पुलिटीम जो हर चराय चराय पर लगी हुई है, सब लोगों से रोक टोक की जा रही है, पूछा जा रहा है, कह काम से जा रहे हैं, और जो इदावदर बेवजा घूमते हुए पाया जा रहे है, उनके खिलाफ कारवाई हो रही है, कुछ लोगों का चलान किया गया है, जो लोग फर्जी तरीके से निकलते हैं, उनकी गारी आसीज कर दी जा रही है, ताकि जब ना गारी रहेगी जो है, जो है, आनों को सच्चेत भी किया जा रहा, समझाय बुझाया भी जा रहा है, खिम दस्ता से पेवजा ना निकले है, और लोगों से मैं यही अपील करूंगा, फिल बेवजा घर से ना निकले हैं, बहुत जडियो होने पही हैं, और जब भी निकलें तो मास्क लगा करके, हेलमेट लगा करके और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करते हुई घर से निकले हैं जो लोग अनावस्टेक रूप से टहल रहे हैं उनके खिलाफ हम सक्त कारवाई कर रहे हैं यह लगडाउन केज टू है इसमें हम और सक्ति वरत रहे हैं अपना एध्या जिला ग्र पर दीश